आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ समय से हमारे देश में चीता काफ़ी चर्चा में बने हुए थे और अभी हाल ही में आप देखिए नामीबिया से आपके आठ चीते लाए गए और हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा मध्य प्रदेश का एक पार्क है कूनो नेशनल पार्क, इसमें आप देखिए इन्हें रिलीज कर दिया गया, यानी कि इन्हें छोड़ दिया गया है। और आपको मालूम होना चाहिए कि उन्नीस सौ बावन में हमारी भारत सरकार ने चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया था, यानी कि अभी तक हमारे देश में चीते नहीं थे। तो आज हम लोग इसके बारे में, इस टॉपिक के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। और आप में से बहुत से लोग होंगे जो शेर, बाघ, तेंदुआ और चीता में फर्क भी नहीं जानते होंगे, तो उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। पहले आप लोग कुछ पिक्चर्स देख लीजिए। ये आप देखिए हमारे प्रधानमंत्री साहब ने रिलीज करने के बाद फोटो भी निकाली है, देखिए रिलीज हो रहे हैं, ठीक है। तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप जाएंगे तो ये हमारा प्यारा भारत आपको एशिया में देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग अफ्रीका महाद्वीप चलिए और यहाँ आप लोग देखेंगे नामीबिया आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और नामीबिया के अगर बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये अफ्रीक अफ्रीकी गणराज्य में देखने को मिलेगा और अटलांटिक महासागर से लगा हुआ एक देश है। और इसके देखिए अंगोला हो गया और बोत्सवाना हो गया और जाम्बिया हो गया और ये यहाँ देखेंगे दक्षिण अफ्रीका हो गया। इसकी राजधानी की बात करें तो विंडहॉक इसकी राजधानी है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इसकी अगर आज़ादी की बात करें तो 21 मार्च 1990 में इसे आज़ादी मिली थी इस देश को, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब आप लोग मध्य प्रदेश चलिए, पहले आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत दिखाई दे रहा है और अपने पड़ोसियों को देखना चाहें तो देख लीजिए, ये पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और आप देखिए पड़ोसी श्रीलंका, पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी यहीं देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश आपको बीच में देखने को मिलेगा और इसीलिए आप लोग हृदय प्रदेश के नाम से जानते हैं इसे। और इसकी सीमा आप देखिए कि उत्तर प्रदेश हो, राजस्थान हो, गुजरात हो, महाराष्ट्र हो, छत्तीसगढ़ से लगती है। और 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि आगे चलकर 1 नवंबर सन 2000 में छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग करके एक नया राज्य बनाया था। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य था आपका मध्य प्रदेश। अब आपका दूसरे नंबर पर आता है मध्य प्रदेश, पहले पर आपका राजस्थान है।
अभी अगर वर्तमान में हम लोग यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 सीटें देखने को मिलेंगी। राज्यसभा में 11 सीटें हैं और लोकसभा में आपको 29 सीटें देखने को मिलेंगी। यहाँ आप लोग देखेंगे कूनो राष्ट्रीय उद्यान, और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये आपका कहाँ देखने को मिलेगा, श्योपुर मुरैना जिले में देखने को मिलेगा। 1981 में इसे वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था और 2018 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दे दिया गया था। तो इस उद्यान के बारे में जरूर याद रखिएगा। आपकी किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपके इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और इसका क्षेत्रफल अगर देखें तो सात सौ अड़तालीस दशमलव छिहत्तर वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, तो ये भी आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। और इसे ही चुना गया है चीतों के लिए। अब बात आती है चीतों की, तो वैसे आप लोगों को चीते के बारे में बता दूं कि इसकी दौड़ने की अगर आप लोग क्षमता की बात करें ना, तो आप देखिए कि गाड़ी एक रफ्तार होती है ना, उससे तेज दौड़ता है। बहत्तर से आप देखिए कितना, ऐसा कहा जाता है कि अस्सी किलो, अस्सी किलोमीटर से आप देखिए 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। और नॉर्मल आप देखें आमतौर पर इसका वजन अगर आप देखें वयस्कों का, चीतों का, तो आप देखेंगे 21 से 72 किलोग्राम के बीच आपको देखने को मिलेगा। अफ्रीका में और मध्य ईरान में इसे बड़ी बिल्ली के नाम से जानते हैं। चीता का एक और नाम आप लोग देखते हैं, एसिनोनिक्स जुबेटस के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं, और सबसे तेज दौड़ने वाला भी इसे बोल देते हैं जानवर, ठीक है। तो ये भी आप लोग, और आप देखेंगे कि इसका सिर छोटा गोल होता है, देखिए दिखाई भी दे रहा होगा आप लोग स्क्रीन पर। इसका थूथन छोटा होता है और काले आंसू जैसी चेहरे की धारियां भी होती हैं। कोट आमतौर पर मलाईदार सफ़ेद या हल्के भूरे रंग का होता है, ज़्यादातर समान रूप से दूरी वाले ठोस काले धब्बे से ढका होता है। और इसकी आप देखें अगर हम लोग संघ की बात करें तो कोडेटा संघ से आता है, कक्षा इसका, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा आप लोग, आपको दिखाई दे रहा होगा। और अगर आप लोग शेर देखें, देखिए ये शेर आपको दिखाई दे रहा है, ये आप देखेंगे टाइगर है, और ये आप देखेंगे इसे तेंदुआ कहते हैं। क्या कहते हैं? तेंदुआ कहते हैं। तो मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में इसे रिलीज कर दिए गए इन्हें सभी को। और दरअसल उन्नीस सौ बावन में भारत से चीता विलुप्त करार दे दिया गया था। और चर्चा भले ही चीतों की हो रही हो, लेकिन जब चीतों की चर्चा होती है तो इसमें तेंदुआ हो, बाघ हो, शेर, इसमें की भी चर्चा होती है। तो सबसे पहले चीता के, सबसे पहले बात चीता और तेंदुआ की है। ये देख, देखने में आप लोगों को एक ही समान देखने को मिलेंगे। देखिए ये तेंदुआ है और आप देखेंगे ये चीता देखने को मिलेगा आपको। देखिए ये चीता है, ठीक है, देखिए ये चीता और ये तेंदुआ देखने में लगभग समान ही दिखते हैं ये।
और इनका सिर भी थोड़ा छोटा होता है और चीता धरती का सबसे तेज दौड़ने वाला है और कहते हैं कि नॉर्मल इसकी बहत्तर मील, मील प्रति घंटे की रफ्तार से ही दौड़ सकता है, ठीक है। और इस पर बताया है कि चीतों की सबसे यूनिक पहचान होती है, शरीर पर काले धब्बे होते हैं, तो इनके बारे में ऐसा भी याद रखिएगा। दूसरा आता है तेंदुआ। तेंदुआ के शरीर पर आप देखें गोल धब्बों का गोलाकार आकार होता है। कैसा आकार होता है? इसमें आप देखेंगे गोलाकार आकार होता है। ये देख लीजिए, लगभग आपको दिखाई भी दे रहा है, ये तेंदुआ है। और इसमें आप देखेंगे इसे रोसेट शैली के निशान कहते हैं। और तेंदुआ के चेहरे पर भी शरीर के अन्य भागों की तरह काले धब्बे फैले होते हैं और तेंदुए की आंखें नीले और हरे रंग की दिखाई देती हैं। और तेंदुआ चीते से बड़ा और ताकतवर भी होता है और चीते की तुलना में तेंदुए का सिर बड़ा और लंबा होता है। तेंदुआ शेर की तरह गुर्राहट के साथ दहाड़ता भी है और तेंदुए घात लगाकर हमला करने में माहिर होते हैं। और तेंदुओं के आगे के पैर आप देखेंगे, पैर पीछे, आगे के पैर पीछे के पैरों से बड़े होते हैं और इसी वजह से अपने शिकार को लेकर पेड़ पर चढ़ जाते हैं और एक खड़ी चट्टानों पर भी चढ़ जाते हैं। और चीता दिन में शिकार करता है, तेंदुआ अक्सर रात में शिकार करता है। इनमें आप देखिए अंतर है। अब बात होती है बाघ की। और वैसे आपको मालूम होगा कि मध्य प्रदेश को टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, बाघ प्रदेश भी कहते हैं। सबसे ज़्यादा आपको बाघ यहाँ देखने को मिलेंगे। ये बाघ है, देख लीजिए। और बाघ की बात अगर हम लोग करें तो बाघ को देखकर ही ऊपर के दोनों जानवरों से अलग कर पाना आसान है। और इनके शरीर पर आप देखें चीते और तेंदुआ की तरह काले धब्बे नहीं होते हैं, बल्कि धारियाँ होती हैं। ये आप देख भी रहे होंगे, आराम से इसमें अंतर कर सकते हैं। और कैट फैमिली में बाघ सबसे बड़ा और वजनी और फुर्तीला होता है। बाघ आमतौर पर अकेले ही शिकार करना पसंद करता है। बाघ अच्छे तैराक भी होते हैं। फिर बात आती है शेर की। देख लीजिए शेर, जिसे आप लोग जंगल का राजा भी कहते हैं और बड़ी बचपन से आप लोग कहानियां इनके बारे में पढ़ते रहते हैं शेर के बारे में। ये शेर है आपका। और शेर के बारे में बात करें तो शेर के गर्दन के चारों ओर लंबे और घने बाल होते हैं और जिन्हें आयल कहते हैं, आयाल कहते हैं, और जो इसके कैट फैमिली में अलग पहचान देता है। इसी वजह से इसको रॉयल लुक मिलता है। इसकी लंबाई सात फीट तक होती है। खूंखार प्रजाति के जानवरों में शेर सबसे सामाजिक माना जाता है और ये झुंड में रहते हैं और झुंड में ही शिकार करना पसंद करते हैं और एक साथ ही भोजन की तलाश करते हैं। लेकिन शेर आलसी होते हैं, भूख लगने पर ही शिकार करते हैं। और देखिए एक बार मैंने ग्वालियर गया हुआ था, जो वहाँ चिड़ियाघर आप लोग देखेंगे फूलबाग के पास, तो उसका आप लोगों को एक रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, रिकॉर्डिंग क्लास है उसकी, तो उसे जाकर देखिएगा। भारत भ्रमण के नाम से एक सूची बनी हुई है, उसमें आप लोग देखेंगे, शेर देखेंगे, टाइगर देखेंगे और बहुत सारे जानवर देखने को मिले, चिड़िया तरह तरह की, मगरमच्छ को आप देखिए तो उन्हें भी आप लोग देख सकते हैं। जो जो भी वहाँ है उन सबको रिकॉर्ड करवाया कर लिया गया था।
चलिए और भी कुछ प्रॉब्लम हो तो बताइएगा, किसी और टॉपिक के बारे में बात करनी हो। फिलहाल ये टॉपिक आप देख रहे हैं कि काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, तो इससे क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना पूरी रहती है। चाहे आप लोग एमपी के किसी स्पेशल एग्जाम की बात कर लीजिए या आप देखिए कि सेंट्रल लेवल पर भी आपके तमाम एग्जाम होते रहते हैं और इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। और वैसे भी एक सामान्य जानकारी के लिए भी अगर मालूम हो तो बुरी थोड़ी बात है कुछ।